ना ही ये तेल है, ना ही ये कोई हेयर पैक है। अगर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने बालों को कम समय में लंबा, घना और मजबूत बना सकते हैं, साथ ही साथ गंजेपन से छुटकारा पा सकते हैं। गर्मियाँ आने लगी हैं तो जाहिर सी बात है तेल लगाना लोग पसंद नहीं करते हैं गर्मियों में, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा पसीना आता है। फ्रेंड्स, अगर आप अपने बालों का झड़ना रोकना चाहते हैं, बालों को तेज़ी से लंबा करना चाहते हैं, बालों को सिल्की, सॉफ्ट, शाइनी, मैनेजेबल, साथ ही साथ अपने बालों को मजबूत बनाना चाहते हैं तो एक बार इस रेमेडी का इस्तेमाल करके देखिए। फ्रेंड्स, इस रेमेडी में हमने सिर्फ दो ही चीज़ें यूज़ की हैं और वो इतनी पावरफुल हैं आपके बालों के लिए। आपका कहीं भी गंजापन है, बाल जो है आपके बहुत ज़्यादा झड़ गए हैं, स्कैल्प दिखने लगी है, तो आपका गंजापन दूर हो जाएगा, बालों का झड़ना पूरी तरीके से रुक जाएगा। साथ ही साथ आपके बाल जो बहुत ज़्यादा रूखे बेजान हैं, आपके बाल सिल्की, सॉफ्ट, शाइनी और मैनेजेबल होने लगेंगे। आपसे मेरी बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप पूरा देखिए, वीडियो को बीच में मत छोड़िए, पूरी जानकारी ही सही होती है। और अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है, थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है तो एक लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको यहाँ पर चाहिए फ्रेश एलोवेरा की लीफ। आपको यहाँ पर मार्केट वाला नहीं लेना है, आप आ, हर रेमेडी में मार्केट वाला यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए आपको यहाँ पर जो है ये फ्रेश वाला ही एलोवेरा लेना है। आपको सिर्फ यहाँ पर एक लीफ लेनी है। अगर आपके घर में नहीं है तो आप आस पड़ोस में देखिए, कहीं ना कहीं ये होगा, और आप एक लीफ ले लीजिए और इस तरीके से साइडों के जो कांटे होते हैं उनको निकाल दीजिए और ऊपर की स्किन को हटा दीजिए। अब आपको जो है इसका पल्प निकालना है। पल्प निकालना बहुत ज़्यादा इजी है। अगर आप चम्मच की मदद से पल्प निकालते हैं तो बहुत ही आसानी से निकल जाता है। जिस तरीके से मैं निकाल रही हूँ आप उस तरीके से निकालिए। देखिए सारा पल्प जो है बहुत ही आसानी से निकल जाता है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप जो है पल्प निकाल लीजिए। हमें इतने ही पल्प की ज़रूरत है, आप चाहे तो थोड़ा एक्स्ट्रा भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद आपको जो है एक मिक्सी जार लेना है, क्योंकि हमें इसको पतला करना है, क्योंकि हम अगर इस तरीके से ही खाली पल्प लगा लेंगे तो कुछ जगह लगेगा, कुछ जगह नहीं लगेगा और ये हमारे बालों में फंस कर ही रह जाएगा। तो आप इसको ब्लेंडर में ऐड कर दीजिए। तो अब इसके बाद जो हमें दूसरी चीज़ ऐड करनी है वो भी बहुत अच्छी है, वो है जिंजर यानी कि अदरक। आपको अदरक का इतना बड़ा ही टुकड़ा लेना है, आपको इसकी जो स्किन है वो नहीं उतारनी है, आपको इस तरीके से कट करके ही इसमें ऐड करना है। आप बारीक भी काट सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे वैसा कर लीजिए और आप इसको पीस लीजिए, पतला पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद जब ये पेस्ट बन जाए तो आप एक कटोरी लीजिए, छन्नी लीजिए और उसमें ये जो हमने पेस्ट बनाया है उसको ऐड कर दीजिए, क्योंकि इसका हमें रस निकालना है।
तो ये एक तो अच्छे से मिक्स भी हो गया है और ये आपके बालों के लिए परफेक्ट रेमेडी बनकर तैयार हो गई है। आप चाहे तो किसी मखमल के कपड़े से भी आप इसको छान सकते हैं। फ्रेंड्स, हमने इसमें एलोवेरा लिया है और जिंजर लिया है। ये दोनों ही चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं। जब आप यूज़ करेंगे तभी इसका फ़ायदा जो है आपको दिखेगा। अगर आप नहीं यूज़ करते हैं, एक बार ही लगा के छोड़ देते हैं तो उसका कोई भी रिज़ल्ट आपको नहीं मिलेगा। तो आप कम से कम कोई भी रेमेडी है पंद्रह या एक महीने ज़रूर यूज़ करें, उसको आपके बेनिफिट ज़रूर मिलेंगे। तो इस तरीके से आप छान लीजिए। उसके बाद आप चाहे तो स्प्रे बॉटल की मदद से भी आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप जिस तरीके से तेल लगाते हैं आप उस तरीके से भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, जब भी आप इस रेमेडी का यूज़ करें तो आप पहले पैच टेस्ट ज़रूर कर लें, क्योंकि कुछ लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, जिंजर थोड़ा सा तेज़ होता है तो कुछ लोगों को सहन नहीं होता है। तो आप ज़रूर पैच टेस्ट कर लें। अगर आपके जलन नहीं होती है तो आप इसको ईज़िली अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कॉटन की मदद से अप्लाई कर रही हूँ अपने स्कैल्प में। और फ्रेंड्स, आप ये ओवरनाइट रखें रेमेडी तो ज़्यादा वर्क करेगी, और अगर आप दिन में लगा रहे हैं तो आपको चार से पाँच घंटे रखना पड़ेगा। तो इससे अच्छा तरीका यह है कि आपको जब भी हेयर वॉश करना हो तो उससे एक रात पहले अप्लाई कर लें। इससे क्या होगा, आपके बालों को पूरी तरीके से पोषण मिलेगा, आपके बाल जो है मजबूत होना शुरू हो जाएंगे। तो आप ये रेमेडी जो है रात में लगाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वरना आपके पास जैसा टाइम हो आप उस तरीके से इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल की समस्या है, आपके बाल ना बढ़ने की समस्या है, दो मुँहे बालों की समस्या है, तो आप इसको वीक में दो या तीन बार अप्लाई कर सकते हैं, वरना आप वीक में एक बार इस रेमेडी का ज़रूर से ज़रूर जो है अप्लाई करें। अगर आप नहीं करते हैं तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेंगे, अगर आप करते हैं तो आपको ज़रूर फ़ायदे मिलेंगे। तो इस तरीके से आप पूरे बालों में अप्लाई कर लीजिए, अच्छे से मसाज कर लीजिए ताकि ब्लड सर्कुलेशन हो। ब्लड सर्कुलेशन से जो होता है हमारा जो हेयर ग्रोथ है वो इन हेयर ग्रोथ जो होता है वो इंक्रीज़ होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप मसाज ज़रूर कीजिए। अगर आप कुछ भी लगाते हैं, तेल लगाते हैं, हेयर सीरम लगाते हैं, कुछ भी लगाते हैं तो ज़रूर से मसाज कीजिए। और उसके बाद आप माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर लीजिए। आप कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं जो आप अपने हेयर वॉश के लिए यूज़ करते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स, आपको ड्रायर से बिल्कुल भी बाल नहीं सुखाने, इससे बाल हमारे बहुत ज़्यादा डैमेज होने लगते हैं। आप नेचुरल तरीके से ही बालों को सुखाएँ और जब आपके बाल सूख जाएंगे तो आपको रिजल्ट कुछ इस तरीके से मिलेगा। फ्रेंड्स, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं, डैमेज हैं, तो हो सकता है कि आपको एक बार में फ़र्क ना दिखे, लेकिन आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो आपके बाल भी मेरी तरह हो जाएंगे। आपके बालों में इसी तरीके की चमक आएगी, बालों का झड़ना रुक जाएगा, गंजेपन से आपको छुटकारा मिल जाएगा। अदरक बहुत अच्छी है, अदरक का रस जो आप अपने स्कैल्प में लगाते हैं वो गंजेपन को ख़त्म करता है। तो आई होप फ्रेंड्स आपका आज का वीडियो यूज़फुल लगा होगा। यूज़फुल लगा है तो एक लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ पूछना है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी।